नमस्कार। कहानी संसार में आज शिवप्रसाद सिंह की कहानी कर्मनाशा की हार, वाचन स्वर अनुराग चौधरी का है। कर्मनाशा की हार शिवप्रसाद सिंह की एक चर्चित कहानी है, जिसमें लेखक ने सामाजिक विकृतियों और अंधविश्वासों के भंवर से निकालकर मनुष्यता को प्रतिष्ठित करना चाहा है। कर्मनाशा की हार एक निम्न जात की विधवा लड़की और ब्राह्मण युवक की प्रेम की कहानी है। भैरव पांडे अपने छोटे भाई के इस प्रेमालाप को देखकर मन ही मन कुढ़ते हैं, किंतु भाई के प्रति पितृ प्रेम के कारण वे कुछ कह नहीं पाते। एक तरफ भाई के प्रति स्नेह का अपार संसार और दूसरी तरफ संस्कार एवं सामाजिक वर्जनाएं भैरव पांडे लगातार इस द्वंद्व से गुजरते हैं। लेकिन जब सारा गांव फुलमत के गर्भ से पैदा होने वाले नवजात शिशु को कर्मनाशा की बलि देकर उसकी बाढ़ से बचाने का विधान रचता है, उस समय भैरव फुलमत और उस बच्चे को आगे बढ़कर साहस के साथ स्वीकार कर लेते हैं। मानव मात्र के प्रति करुणा और प्रेम की यह भावना नई कहानी की मुख्य प्रवृत्ति रही है और शिवप्रसाद सिंह की कहानियों में यह विशेष रूप से परिलक्षित होती है। अंधविश्वास में भैरव पांडे का अस्वीकार इस कहानी को आधुनिक बनाता है। तो आइए सुनते हैं मूल कहानी कर्मनाशा की हार। काले सांप का काटा आदमी बच सकता है, हलाहल जहर पीने वाले की मौत रुक सकती है, किंतु जिस पौधे को एक बार कर्मनाशा का पानी छू ले वह फिर हरा नहीं हो सकता। कर्मनाशा के बारे में किनारे के लोगों में एक और विश्वास प्रचलित था कि यदि एक बार नदी बढ़ आए तो बिना मानुष की बल लिए लौटती नहीं। हालांकि थोड़ी ऊंचाई पर बसे हुए नई डीह वालों को इसका कोई खौफ न था। इसी से वे बाढ़ के दिनों में गेरू की तरह फैले अपार जल को देखकर खुशियां मनाते। दो चार दिन की यह बाढ़ उनके लिए तब्दीली बनकर आती। मुखिया जी के द्वार पर लोग बाग इकट्ठे होते और कजली सावन की ताल पर ढोलके ठनकने लगती। गांव के दुधमुहे तक ई बाढ़ी नदिया जिया लेके माने का गीत गाते, क्योंकि बाढ़ उनके किसी आदमी का जिया नहीं लेती थी। किंतु पिछले साल अचानक जब नदी का पानी समुद्र के ज्वार की तरह उमड़ता हुआ नई डीह से जा टकराया तो ढोलकें बह चली। गीत की कड़ियां मुरझाकर होठों पे पपड़ी की तरह छा गईं। सोखा ने जान के बदले जान देकर पूजा की। पांच बकरों की दौरी भेंट हुई, किंतु बढ़ी नदी का हौसला कम न हुआ। एक अंधी लड़की, एक अपाहिज बुढ़िया बाढ़ की भेंट रही। नई डीह वाले कर्मनाशा के इस उग्र रूप से कांप उठे। बूढ़ी औरतों ने कुछ सुराग मिलाया। पूजा पाठ कराकर लोगों ने पाप शांति की।
एक बाढ़ बीती, बरस बीता। पिछले घाव सूखे न थे कि भादों के दिनों में फिर पानी उमड़ा। बादलों की छांव में सोया गांव भोर की किरण देखकर उठा तो सारा सिंचान रक्त की तरह लाल पानी से घिरा था। नई डीह के वातावरण में हौलदिली छा गई। गांव ऊंचे अरार पर बसा था, जिस पर नदी की धारा अनवरत टक्कर मार रही थी। बड़े बड़े पेड़ जड़ मूल के साथ उलटकर नदी के पेट में समा रहे थे। यह बाढ़ न थी, प्रलय का संदेश था। नई डीह के लोग चूहेदानी में फंसे चूहे की तरह भय से दौड़ धूप कर रहे थे। सबके चेहरे पर मुर्दनी छा गई थी। कल दीनापुर में कराह चढ़ा था पांडे जी, इंसुर भगत हकलाते हुए बोला। कुएं की जगत से बाल्टी का पानी लिए जगेसर पांडे उतर रहे थे। हड़बड़ाकर बाल्टी सहित ऊपर से कूद पड़े। क्या कह रहे थे भगत? कड़ाह चढ़ा था, क्या कहा सोखा ने? चौराहे पर छोटी भीड़ इकट्ठी हो गई। भगत अपने शब्दों को चुभलाते हुए बोले, काशीनाथ की शरण भाई लोगों, सोखा ने कहा कि इतना पानी गिरेगा कि तीन घड़े भरे जाएंगे। आदमी मवेशी की क्षय होगी, चारों ओर हाहाकार मच जाएगा, परलय होगी। परलय न होगी तब क्या बरकत होगी? हे भगवान, जिस गांव में ऐसा पाप कर्म होगा वह बहेगा नहीं, तब क्या बचेगा? माथे के लुग्गे को ठीक करती हुई धनेसरा चाची बोली, मैं तो कहूँ कि फुलमतिया ऐसी चुप काहे है? राम रे राम, कुतिया ने पाप किया, गांव के सिर बीता। उसकी माई कैसी सतवंती बनती थी, आग लाने गई थी तो घर में जाने नहीं दिया। मैं तो तभी छनगी कि हो न हो दाल में कुछ काला है। आग लगे ऐसी कोख में, तीन दिन की बिटिया और पेट में ऐसे घनघोर दाढ़ी। कुछ साफ भी कहोगी भौजी? बीच में जगेसर पांडे बोले, क्या हुआ आखिर? हुआ क्या, फुलमतिया राण मेमना लेके बैठ की है। विधवा लड़की बेटा ब्याह कर सुहागिन बनी है। हैं, कब हुआ? सबकी आंखों में उत्सुकता के फफोले उभर आए। आगत भय से सबकी सांसें टंगी रह गई। तभी मिर्चे की तरह तीखी आवाज में चाची बोली, कोई आज की बात है? तीन दिन से सौरों में बैठी है डाइन, पाप को छाती से चिपकाए है। यह भी न हुआ कि गर्दन मरोड़कर गढ़े गुच्ची में डाल दे। लोगों को परलय की सूचना देकर हवा में उड़ते हुए आंचल को बरजोरी बस में करती चाची दूसरे चौराहे की ओर बढ़ चली। गांव का सारा आतंक, भय, पाप उनके पीछे कुत्ते की तरह दुम दबाए चले जा रहे थे। सबकी आंखों में नई डीह का भविष्य था। रक्त की तरह लाल पानी में चूहे की तरह ऊब चूब करते हुए लोग चिल्ला रहे थे। मौत का ऐसा भयंकर स्वप्न भी शायद किसी ने न देखा था।
भैरव पांडे बैसाखी के सहारे अपनी बखरी के दरवाजे में खड़े बाढ़ के पानी का जोर देख रहे थे। अपार जल में बहते हुए सांप बिच्छू चले आ रहे थे। मरे हुए जानवर की पीठ पर बैठा कौवा लहर के धक्के से बिछल जाता। चूहे, भीगे चूहे पानी से बाहर निकलते तो चील झपट पड़ते। विचित्र दृश्य है। पांडे न जाने क्यों बुदबुदाए, फिर मिट्टी की बनी पुरानी बखरी की ओर देखा। पांडे के दादा देश देहात के नामी गिरामी पंडित थे। उनका ऐसा इनकलाब था कि कोई भी कभी भी सताने की हिम्मत नहीं करता था। उसकी बनवाई है यह बखरी। भाग की लेख कौन टारे, दो पुश्त के अंदर ही सभी कुछ खो गया। मुट्ठी में बंद जुगनू हाथ से बाहर निकल गया और किसी ने जाना भी नहीं। आज से सोलह साल पहले माँ बाप एक नन्हा लड़का हाथ में सौंप कर चले गए। पैर से पंगु भैरव पांडे अपने दो बरस के छोटे भाई को कंधे से चिपकाए असहाय निरवलंब खड़े रह गए। धन के नाम पर बाप का कर्ज मिला, काम धाम के लिए दूधमुहे भाई की देख रेख, रहने के लिए बखरी जिसे पिछली बाढ़ के धक्कों ने एकदम जर्जर कर दिया है। अब यह भी न बचेगी। पांडे के मुंह से भवितव्य फूट रहा था, जिसकी भयंकरता पर उन्होंने जरा भी ख्याल करना जरूरी नहीं समझा। दरारों से भरी दीवारें उनके खुरदुरे हाथों के स्पर्श से पिघल गईं। वर्षा का पानी पसीज कर हाथों में आंसू की तरह चिपक गया। सनसनाती हवा गांव के इस छोर से उस छोर तक चक्कर लगा रही थी। विधवा फुलमतिया को बेटा हुआ है। बेटा कुतिया के पाप से गांव तबाह हो रहा है। राम राम, ऐसा पाप भैरव पांडे के कानों में आवाज के स्पर्श से ही भयंकर पीड़ा पैदा हो गई। बैसाखी उनके शरीर के भार को संभाल न सकी और वे धम्म से चौकट पर पड़ गए। बाजू के धक्के से कुहनी छिल गई। चिनचिनाती कुहनी का दर्द उनके रोए रोए में बिध रहा था और पांडे इस पीड़ा को होठों के बीच दबाने का प्रयास कर रहे थे। सब कुछ गया, वे बुदबुदाए। कर्मनाशा की बाढ़ उनकी उस जर्जर बखरी को हड़पने नहीं, उनके पितामह की उस अमूल्य प्रतिष्ठा को हड़पने आई है जिसे अपनी इस विपन्न अवस्था में भी पांडे ने धरती पर नहीं रखा। दुलार में पली वह प्रतिष्ठा सदा उनके कंधे पर पड़ी रही। मैं जानता था कि वह छोकरा इस खानदान का नाश करने आया है। पांडे की आंखों में उनके छोटे भाई की तस्वीर नाच उठी। अट्ठारह बरस का छरहरा पानीदार कुलदीप, जिसकी आंखों में भैरों को मां की छाया तैरती नजर आती। उसके काले काकुल को देखकर मुखिया जी कहते कि इस पर भैरव पांडे के दादा की लौछार पड़ी है। पांडे हो होकर हंस पड़ते, जा रे कुलदीप, बरामदे में बैठकर पढ़।
भैरव पाड़े मन में बुदबुदाते, तेरे आंख में सौ कुंड चालू, हरामी कहीं का लड़के पर नजर गड़ाता है, कुछ भी हुआ इसे तो भगवान कसम तेरा गला घोट दूंगा, बड़ा आया मुखिया जी। फिर जरा बढ़ के बोलते, क्या लौछार पड़ेगी मुखिया जी, दादा के पास तो पांच पछाही गाय थी, एक से एक, दो थन दूह ले तो पंचसेरी बाल्टी भर जाती थी, यहाँ तो इस लौंडे को दूध पचता ही नहीं, फिर साल बारह महीने हमेशा मिलता भी कहाँ है हम गरीबों को। अब वह पुराने जमाने की बात कहाँ रही पांडे जी, मुखिया कहता और अपने संकेतों से शब्दों में मिर्चे की तिताई भरकर चला जाता। काले काले काकुलों वाला नौजवान कुलदीप उसे फूटी आंखों से नहीं सुहाता, किंतु भैरव पांडे के डर से वह कुछ कह न पाता। भैरव पांडे दिन भर बरामदे में बैठकर रुई से बिनौले निकालते, तूमते, सूत तैयार करते और अपनी तकली नचा नचाकर जनेऊ बनाते, जजमानी चलाते, पत्रा देख देते, सत्यनारायण की कथा बांस देते और इससे जो कुछ मिलता कुलदीप की पढ़ाई और उसके कपड़े लत्ते आदि में खर्च हो जाता। यह सब कुछ मर मर कर किया था। इसी दिन को पांडे की आंखों में प्यास छा गई। लड़के ने उन्हें किसी और का नहीं रखा। आज यहाँ आफत मची है, आप पता नहीं कहाँ भाग कर छिपा है, राम जाने कैसे हो। सूखी आंखों से दो बूंदें गिर पड़ी। अपने से तो कौर भी नहीं उठा पाता था, भूखा बैठा होगा कहीं, बैठे मरे हम क्या करें। पांडे ने बैसाखी उठाई, बगल की चारपाई तक गए और धम से बैठ गए। दोनों हाथों में मुंह छिपा लिया और चुप लेटे रहे। पूर्वी आकाश पर सूरज दो लट्ठे ऊपर चढ़ाया था। काले काले बादलों की दौड़ धूप जारी थी। कभी कभी हल्की हवा के साथ बूंदें बिखर जाती। दूर किनारों पर बाढ़ के पानी की टकराहट हवा में गूंज उठती। भैरव पांडे उसी तरह चारपाई पर लेटे आंगन की ओर देख रहे थे। बीचों बीच आंगन के तुलसी चौरा था जो बरसात के पानी से कटकर खुरदुरा हो गया था। पुराने पौधे के नीचे कई मासूम मरकती पत्तियों वाले छोटे छोटे पौधे लहराने लगे थे। वर्षा की बूंदें पुराने पौधों की सख्त पत्तियों पर टकराकर बिखर जाती। टूटी हुई बूंदों की फुहार धीरे से मासूम पौधों पर फिसल जाती। कितने आनंद मग्न थे वे मासूम पौधे। पांडे की आंखों के सामने कार्तिक की वह शाम नाच उठी नाच उठी। दो बरस पहले की बात होगी। शाम के समय जब वे बरामदे में लेटे थे, फुलमत आई अपनी बाल्टी मांगने। सुबह भैरव पांडे ले आए थे किसी काम से। कुलदीप, जरा भीतर से बाल्टी दे देना, कहा था पांडे ने। सफ़ेद साड़ी में लिपटी लिपटाई गुड़िया की तरह फुलमत आंगन में इसी चौरे के पास आकर खड़ी हो गई थी और बाल्टी उठाने के लिए जब कल कुलदीप झुका था तो फुलमत भी अपने दोनों हाथों से आंचल का खूंट पकड़कर तुलसी जी की वंदना करने के लिए झुकी थी।
कुलदीप के झटके से उठने पर उसकी पीठ से टकरा गई थी अचानक। तब न जाने क्यों दोनों मुस्कुरा उठे थे। भैरव पांडे क्रोध से तिलमिला गए थे। वे गुस्से के मारे चारपाई से उठे तो देखा कि कुलदीप बाल्टी लिए खड़ा था और फुलमत तुलसी चौरे पर सिर रखकर प्रार्थना कर रही थी। न जाने क्यों पांडे की आंखें भर आईं। बरसात के दिनों के बाद इस खुरदुरे चौरे को उनकी माँ पीली मिट्टी के लेवन से संवार कर फिर श्वेत बलुई माटी से पोत कर सफ़ेद कर देती। शाम को सूखे हुए चबूतरे पर घी के दीपक जलाकर मत्था टेक कर वे लड़कों के मंगल के लिए विनय करती। तब वे भी ऐसे ही झुककर आशीर्वाद मांगती और पांडे बगल में चुपचाप खड़े दियों का जलना देखा करते थे। पांडे को सामने खड़ा कुलदीप हड़बड़ाया और फुलमत बाल्टी लेकर चुपचाप चली गई। पांडे के चेहरे पर एक विचित्र भाव था जिसे संभाल सकने की ताकत उन दोनों के मन में न थी और दोनों ही भय की कंपन लिए इधर उधर भाग खड़े हुए। बहुत दिनों तक पांडे के चेहरे पर अवसाद का यह भाव बना रहा। कुलदीप डर के मारे उनकी ओर देख नहीं पाता, न तो पहले जैसी जिद कर सकने की हिम्मत होती, न हंसी के कलरव से घर के कोने कोने को गुंजान बनाने का साहस। पांडे ने अपने दिल को समझाया, इसे लड़कों का छलिक खिलवाड़ समझा। सोचा धरती की छाती बड़ी कड़ी है, ठेस लगते ही सारी गुलाबी पंखुड़ियां बिखर जाएंगी, दोनों को दुनिया का भाव ताव मालूम हो जाएगा। पांडे के रुख से फुलमत अब भी सशंक हो गई थी। वह इधर कम आती। कुलदीप के उठने बैठने पढ़ने लिखने पर पांडे की कड़ी नज़र रहती। वह किताब खोलकर बैठता तो दिए की टेम में श्वेत वस्त्रों में लिपटी फुलमत खड़ी हो जाती। पुस्तक के पन्ने खुले रह जाते और वह एकटक दिए की लौ की ओर देखता रह जाता। पांडे को उसकी यह दशा देखकर बड़ा क्रोध आता, पर कहते कुछ नहीं थे। कुलदीप एक बार टोक भी दिया था, क्या देखते रहते हो इस तरह, तबीयत तो ठीक है ना जी? इतना कहा था कुलदीप ने और फिर पढ़ने लग गया था। दिए की टेम कुलदीप के चेहरे पर पड़ रही थी, जिसे पीछे घने अंधकार में लेटे पांडे क्रोध, मोह और न जाने कितने प्रकार के भावों के चक्कर में झूल रहे थे। उन्हें फुलमत पर बेहद गुस्सा आता। टीमल मल्लाह की यह विधवा लड़की मेरा घर चौपट करने पर क्यों तुली है? बाप मरा, पति मरा, अब न जाने क्या करेगी, जाने कौन सा मंत्र पढ़ दिया, यह कबूतर की तरह मुंह फुलाए बैठा रहता है, न पढ़ता है न लिखता है, हंसना खेलना खाना सब भूल गया। पांडे चारपाई से उतरकर इधर उधर चक्कर लगाते रहे, पर कुछ निर्णय न कर सके। समय बीतता गया, कुलदीप भी खुश नजर आता, हंसता खेलता पांडे की छाती से चिंता का भारी पत्थर खिसक गया।
एक बार फिर उनके चेहरे पर हंसी की आभा लौटने लगी। रुई सूत का काम फिर शुरू हो गया। गांव के दो चार उठल्ले निठल्ले आकर बैठ जाते। दिन गपासटक में बीत जाता। सुरती मलमल ताल ठोंकने और पिच से थूक कर किसी को गाली देने या निंदा करते। इन सब चीज़ों से वास्ता न रखते हुए भी पांडे सुनते जाते। उनका मन तो चक्कर खाती तकली के साथ ही घूमता रहता। हूँ हाँ करते जाते और निठल्लों की बातों में सन्नाटे की तरह झेल ले जाते। पांडे उसी चारपाई पर लेटे थे। अंतर इतना ही था कि दिन थोड़ा और ऊपर चढ़ गया था। लहरों की टकराहट थोड़ी और तेज हो गई थी। रक्त की तरह खौलता हुआ लाल पानी गांव के थोड़ा और निकट आ गया था। उनकी नशें किसी तीव्र व्यथा से जल रही थीं। पांडे के वंश में ऐसा नहीं हुआ था, वे फुसफुसाए। बगल को दीवार में ताखे पर रामायण की गुटका रखी थी, उन्होंने उठाया। एक जगह लाल निशान लगा था। पिछले दिनों कुलदीप रात में रामायण पढ़ा करता था। जब से वह गया है आज तक गुटका खुली नहीं। पांडे के हाथ कांपे। गुटका उलटकर उनकी छाती पर गिर पड़ी। उठाकर खोला, वही लाल निशान। वह सीता भाव विधि प्रतिकूला, मिलई न पावक मिटई न सूला, सुनहु विनय नम बिटप अशोका, सत्य नाम कर हर मम शोका। पांडे की आंखें भरभरा आई, झरझर आंसू गिरने लगे। हिचकी लेकर वे टूट पड़े। यह चुड़ैल मेरा घर खा गई। शब्द फूटे किंतु भीतर ही घुमड़ कर रह गए। गाली देने से ही क्या होगा अब? इतने तक रहता तो कोई बात थी। आज उसे बच्चा हुआ है, कहीं कह दे कि लड़का कुलदीप का है तो नहीं, नहीं तो ऐसा नहीं हो सकता। पांडे बड़बड़ाए। उन्होंने अपने बालों को मुट्ठियों में कसकर खींचा, जैसे इनकी जड़ में पीड़ा जम गई है। खींचने से थोड़ी राहत मिलेगी। वे उठना चाहते थे किंतु उठ न सके। आंखों के सामने चिंगारियां फूटने लगी। उन्हें आज मालूम हुआ कि वे इतने कमजोर हो गए हैं। कुलदीप के जाने के बाद से आज तक उनका जीवन अव्यवस्था की एक कहानी बनकर रह गया है। चार पाँच महीने से कुलदीप भागा है। पहले कई दिनों तक वे जरूर बहुत बेचैन थे, किंतु समय ने दुख को भुलाने में मदद की थी। आज फिर कुलदीप उनकी आंखों के सामने आकर खड़ा हो गया। बीती घटनाएं एक एक कर आंखों के सामने नाचने लगी। फागुन का आरंभ था। मुखिया जी की लड़की की शादी थी। गांव भर में खुशी छाई रहती, जैसे सबके घर शादी होने वाली हो। शादी के दिन तो गांव वालों में बनने संवरने की होड़ लग गई। सब लोग पट्टी कटा रहे थे। शौकीनों की पट्टी चार चार अंगुल चौड़ी छुरे से बनी हुई थी। कुएं की जगत पर दोपहर के दो घंटे पहले से भीड़ लगी थी और अब दो बजने को आए। साबुन लग रही थी। पैरों में जमी मैल सिकड़े से रगड़ रगड़ कर छुड़ाई जा रही थी।
बारात आई। द्वार पूजा की शोभा का क्या कहना। बनारस की रंडी नाचने आई थी। छैल छबीलों की भीड़ जम गई थी। शाम को महफिल जमी। मुखिया जी का दरवाजा आदमियों से खचाखच भरा था। एक और गली में सिमट कर औरतें बैठी हुई थीं, गांव की लड़कियां, बूढ़ियां और कुछ मंचली बहुएं। बाई जी आई, अपना ताम झाम फैलाकर बैठ गई। सारंगी लेकर बूढ़े मियाँ ने किन किन किया। बाई जी ने आलाप के बाद गाया, ऊंच नीच कुछ बूझत नाही, मैं हारी समझाऊं, वे दोनों नैना बड़े बेदर्दी दिल में गड़ गयो हाव। महफिल में बहुत दूर गांव के छोर पर आमों के पेड़ पर फागुन के पीले चांद की छाया फैली थी, जिसके नीचे चितकबरे के चाम की तरह फैली चांदनी में एक प्रश्न उठा, मुखिया जी की महफिल में पतुरिया ने जो गीत गाया था कितना सही था। कौन सा गीत? ये दोनों नैना बड़े बेदर्दी। धत, उस दिन मैं बड़ी देर तक इंतजार करता रहा। मेरी माँ के सिर में दर्द था। कौन है? जोर की आवाज़ गूंजी। पास की गली में एक छाया खो गई थी। कौन है? फिर आवाज़ आई थी। मैं हूँ कुलदीप। यहाँ क्या कर रहे हो? नदी की ओर चला गया था। इस समय पेट में दर्द था। क्रोध की हालत में भी भैरव पांडे मुस्कुरा उठा थे। झूठे, पेट में दर्द था कि आंख आंख में। कुलदीप का सिर लज्जा से झुक गया था। उसे लगा जैसे एक क्षण का यह भयप्रद जीवन उसकी आत्मा पर सदा के लिए छा जाएगा। एक क्षण के लिए बोला हुआ यह झूठ उसके जीवन को झूठा साबित कर देगा। एक क्षण के लिए झुका हुआ माथा फिर कभी न उठ सकेगा। वह झूठ के इस पर्दे को फाड़ डालना चाहता था, किंतु कुलदीप, भैरव पांडे ने आहिस्ता आहिस्ता कहा, तुम गलत रास्ते पर पांव रख रहे हो बेटा। तुमने कभी अपने बाप दादों की इज्जत के बारे में सोचा है? बड़े पूड़े के बाद इस घर में जन्म मिला है भाई। इसे कभी मत भूलना कि अच्छे घर में जन्म लेने से कोई बहुत ही बड़ा नहीं हो जाता, किंतु इस अवसर को गलत कहकर नीचे गिरने से बड़ा पाप और कोई नहीं है। कुलदीप को लगा कि तीखे कांटों वाली कोई जीवित मछली उसके गले में फंस गई है। गर्दन को चीरती हुई यदि वह निकल भी जाए तो गनीमत, किंतु यह असह्य पीड़ा तो नहीं सही जाती और न जाने क्यों वह हिचटकियों से फूट फूट कर रो उठा था। भाई के मन की पीड़ा की कल्पना भी उसके लिए कष्टकर थी, किंतु उसकी आत्मा अपने संपूर्ण भाव से जिस वस्तु को बरेड़े समझती है उसे वह एकदम ही व्यर्थ कैसे कह दे। जिस छाया में न जाने क्यों उसे एक अजाने आनंद का अनुभव होता है, उसे कालिक कह सकना उसे वश की बात नहीं थी और इस कष्ट के भार को उसकी आंखें संभाल न सकी। भैरव पांडे भी भाई से लिपट गए थे।
उसकी पीठ सहला रहे थे और उसे बार बार चुप हो जाने को कह रहे थे। यदि कोई देख ले तो उनके मन में आया और वे कुलदीप को जल्दी जल्दी खींचते हुए एक ओर चले गए। आंसुओं में जो पश्चाताप उमड़ता है वह दिल की कलौज को मांच डालता है। पांडे ने सोचा था कि कुलदीप अब ठीक रास्ते पर आ जाएगा, उनके वंश की मर्यादा अपमान के तराजू पर चढ़ने से बच जाएगी। भूखों रहकर भी पांडे ने इज्जत के जिस बिरवे को खून से सींच कर तरोताजा रखा है उस पर किसी के व्यंग कुठार नहीं चलेंगे। किंतु एक महीना भी नहीं बीता कि कुलदीप फिर उसी रास्ते पर चल पड़ा। छोटे भाई के इस कार्य को छिपकर देखने की पापाग्नि में भैरव पांडे अपनी आत्मा को जलते हुए देखते, किंतु वे विवश थे। चैत के दिनों में गर्मी से जली तपी कर्मनाशा किनारे के नीचे सिमट गई थी। नदी के पेट में दूर तक फैले हुए लाल बालू का मैदान, चांदनी में सीपियों के चमकते हुए टुकड़े, सामने के ऊंचे अरार पर घन पलाश के पेड़ों की आरक्त पाते, बीच में घुघू, चारों ओर जल विहार करने वाले पक्षियों का स्वर, कगार से नदी तीर तक बने हुए छोटे बड़े पैरों के निशानों की दो पंक्तियां, सिर्फ दो। तुम मुझे मझधार में लाकर छोड़ तो नहीं दोगे? घुटन और शंका में खोए हुए धीमे स्वर, श्यामा की चीरती दर्द भरी आवाज। एक चुप्पी, फिर हकलाती आवाज, मैं अपना प्राण दे सकता हूं किंतु तुमको कभी नहीं। चांदनी की झीनी परतें सघन होती जा रही थी। सुनसान किनारे पर भटकती हवा की सनसनाहट में आवाज़ों का अर्थ खो जाता। कभी हल्के हास्य की नर्म ध्वनि, कभी आक्रोश के बुलबुले, कभी उल्लास तरंग, कभी सिसकियों की सरसराहट। भैरव पांडे एक बार चांदनी के इस पवित्र आलोक में अपनी क्रूरता और निर्ममता पर विचार करने के लिए रुक गए तो क्या आज तक उनका सारा प्रयत्न निष्फल था? क्या वे असाध्य को संभव बनाने का ही प्रयत्न करते रहे? एक क्षण के लिए भैरव पांडे ने सोचा, काश फुलमत अपनी ही जात की होती, कितना अच्छा होता, यह विधवा न होती। तुलसी चौरे की वंदना पांडे के मस्तिष्क में चंदन के सुगंध की तरह छा गई। उसका रूप, चाल चलन, संकोच सब कुछ किसी को भी शोभा देने लायक था। एक क्षण के लिए उनकी आंखों के सामने सफ़ेद साड़ी में लिपटी फुलमत की पतली दुबली काया हाथ जोड़कर खड़ी हो गई, जैसे वह आंचल फैलाकर आशीर्वाद मांग रही हो। भैरव पांडे बिजड़ित खड़े थे, दिग्मूढ़। यह असंभव है। पांडे ने बैसाखी संभाली और नीचे की ओर लपके। कुलदीप! बड़ी कर्कश आवाज थी पांडे की। दोनों सिर झुकाए सामने खड़े थे। आज पहली बार पाप की साक्षी में दोनों संवेद दिखाई पड़े थे। पांडे फिर एक क्षण के लिए चुप हो गए। मैं पूछता हूं यह सब क्या है? पांडे चिल्लाए, इतने निर्लज्ज हो तुम दोनों। पांडे बढ़कर सामने आए, फुलमत की ओर मुंह फोड़कर बोले, तू इसकी जिंदगी क्यों बिगाड़ना चाहती है? क्या तू नहीं जानती कि तू जो चाहती है वह स्वप्न में भी नहीं हो सकता? कभी नहीं। फुलमत चुप थी। पांडे दूने क्रोध से बोले, चुप क्यों है चुड़ैल, बोलती क्यों नहीं?
मैं क्यों इनकी जिंदगी बिगाड़ूंगी दादा? वह सहसा एकदम निचुड़ गई। मैंने तो इन्हें कई बार मना किया। कुलदीप, पांडे दहाड़े, सीधे रास्ते पर आ जाओ, अच्छा होगा। तुमने भैरव का प्यार देखा है, क्रोध नहीं। जिन हाथों से तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया है, उसी से तुम्हारा गला घोटते मुझे देर न लगेगी। दादा, कुलदीप हकलाया, हम दोनों पापी नीच। भैरव पांडे के हाथ की पांचों अंगुलियां कुलदीप के चेहरे पर उभर आईं। मैं सोचता था तू ठीक हो जाएगा। पांडे क्रोध से कांप रहे थे, लेकिन नहीं, तू मेरी हत्या करने पर तुल ही गया है। वे फुलमत की ओर घूमकर चिल्लाए, क्या खड़ी है डायन, भाग नहीं तो तेरा गला घोट कर इसी पानी में फेंक दूंगा। अंधड़ को पीते हुए त्रिशित सांप जैसा स्वर, यह सब मैंने किया था। पांडे चारपाई पर घायल सांप की तरह तड़फड़ाते हुए बुदबुदाए। उनकी छाती से सरसराकर रामायण का गुटका जमीन पर गिर पड़ा और उस पवित्र आराध्य वस्तु को उठाने का उन्हें ध्यान न रहा। कुलदीप दूसरे ही दिन लापता हो गया। पांडे अपनी बैसाखी के सहारे दिन भर गांव गिरांव की खाक छानते फिरे, किंतु वह नहीं मिला। थक हार कर पांडे वापस आ गए। बाप दादों की इज्जत की प्रतीक इतनी विशाल बखरी जिसकी दीवारें मुंह दबाए शांत पुजारी के तप की तरह अडिग खड़ी थीं, किंतु कितनी सुनसान, डरावनी, निष्प्राण, पिंजर की तरह लगती थी। यह बखरी चौकट पर पैर रखते हुए पांडे की आत्मा कराह उठी, चला गया। बैसाखी रखकर पांडे आंगन में कोने में बैठ गए। अब वह कभी नहीं लौटेगा। रात में उन्हें बड़ी देर तक नींद नहीं आई। कुलदीप को बचपन से लेकर आज तक उन्होंने कभी भी अपनी आंख की ओट नहीं होने दिया। छुटपन से लेकर आज तक खिलाया पिलाया, पाला पोसा और आज लड़का दगा देकर निकल गया। पांडे अधरों की मेड़ के पीछे विधा के सैलाब को रोकने का असफल प्रयत्न करते रहे। भोर होने में देर थी, उनीदी आंखें करुआ रही थीं, किंतु मन की जलन के आगे उस दर्द का मोल पांडे उठकर टहलने लगे। सामने की बसवार के भीतर से पूर्वी क्षितिज पर ललछुआ उजास फूटने लगा था। गली के मोड़ के कच्चे मकान के भीतर से जात की घर घर गूंज रही थी। एक घुमड़ता गड़गड़ाहट का स्वर जिसके पीछे जात वाली के कंठ की व्यथा की एक सुरीली तान टूट टूट कर कौंध उठती थी। मोहे जोगिनी बना के कहाँ गईले रे जोगिया। पांडे एक क्षण अवाक होकर इस दर्दीले गीत को सुनते रहे। प्यासे भूले भटके थके हुए स्वर पांडे की आत्मा में जैसे समान वेदना को पहचान कर उतरते चले जा रहे हों। अब रोने लगी है चुड़ैल। पांडे पागल की तरह बड़बड़ाते रहे, रो रो कर मर, मैं क्या करूं। बाढ़ के लाल पानी में सूरज डूब रहा था। पांडे बैसाखी के सहारे आकर दरवाजे पर खड़े हुए नदी की ओर आदमियों की भीड़ खड़ी थी। वे धीरे धीरे उधर ही बढ़े। सामने तीन चार लड़के अरहर की खूंटियां गाड़कर पानी का नपाव नाप रहे थे।
क्या कर रहा है छबीला? पांडे बलात् चेहरे पर मुस्कुराहट का भाव लाकर बोले। देखता नहीं लंगड़े, बाढ़ रोक रहे हैं। पांडे मुस्कुराए, जैसा बाप वैसा बेटा। तेरा बाप भी खूंटिया गाड़कर कर्मनाशा की बाढ़ को रोकना चाहता है। वह भीड़ कैसी है रे छबीले? नहीं जानते, फुलमत को नदी में फेंक रहे हैं, उसके बच्चे को भी। उसने पाप किया है। छबीला फिर गंभीर खड़े पांडे से सटकर बोला, क्यों पांडे चाचा, जान लेकर बाढ़ उतर जाती है ना? हाँ हाँ, पांडे आगे बढ़ा। बोतल की टीप खुल गई थी। पांडे के मन में भयानक प्रेत खड़ा हो गया। चलो, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। हम्म, चली थी पांडे के वंश में कालिक पोतने। अच्छा ही हुआ कि वह छोकरा भी आज नहीं है। फुलमत अपने बच्चे को छाती से चिपकाए टूटते हुए अरार पर एक नीम के तने से सटकर खड़ी थी। उसकी बूढ़ी माँ जार बेजार हो रही थी, किंतु आज जैसे मनुष्य ने पसीजना छोड़ दिया था। अपने अपने प्राणों का मोह इन्हें पशु से भी नीचे उतार चुका था। कोई इस अन्याय के विरुद्ध बोलने की हिम्मत नहीं करता था। कर्मनाशा को प्राणों की बलि चाहिए, बिना प्राणों की बलि लिए बाढ़ नहीं उतरेगी। फिर उसी की बलि क्यों न दी जाए जिसने पाप किया। पर साल जान के बदले जान दी गई, पर कर्मनाशा दो बलि लेकर ही मानी। त्रिशंकु के पाप की लहरें किनारों पर सांस की तरह फुफकार रही थी। आज मुखिया का विरोध करने का किसी में साहस न था। उसके नीचता के कार्यों का ऐसा समर्थन कभी न हुआ था। पता नहीं किस बैर का बदला ले रहा है बेचारी से। भीड़ में कई इस तरह से सोचते, ऐसा तो कभी नहीं हुआ था, किंतु कौन बोले, सब मुंह सिए खड़े थे। तुम्हारी क्या राय है भैरव पांडे? मुखिया बोला। सारे गांव ने फैसला कर दिया, एक के पाप के लिए सारे गांव को मौत के मुंह में नहीं झोंक सकते। जिसने पाप किया है उसका दंड वही भोगे। एक बीभत्स सन्नाटा। पांडे ने आकाश की ओर देखा, आगे बढ़े। फुलमत भय से चिल्ला उठी। पांडे ने बच्चे को उसकी गोद से छीन लिया। मेरी राय पूछते हो मुखिया जी, तो सुनो, कर्मनाशा की बाढ़ दुधमुहे बच्चे और एक अबला की बलि देने से नहीं रुकेगी। उसके लिए तुम्हें पसीना बहाकर बांधों को ठीक करना होगा। कुलदीप कायर हो सकता है, वह अपने बहू बच्चे को छोड़कर भाग सकता है, किंतु मैं कायर नहीं हूं। मेरे जीते जी बच्चे और उसकी माँ का कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता, समझे? तो यह बूढ़े पांडे जी की बहू है, बुढ़िया व्यंग से बोला। पाप का फल तो भोगना ही होगा पांडे जी, समाज का दंड तो झेलना ही होगा। जरूर भोगना होगा मुखिया जी। मैं आपके समाज को कर्मनाशा से कम नहीं समझता, किंतु मैं एक एक के पाप गिनाने लगूं तो यहाँ खड़े सारे लोगों को परिवार समेत कर्मनाशा के पेट में जाना पड़ेगा। है कोई तैयार जाने को? लोग अवाक पांडे को देख रहे थे, जो अपने कंधे से छोटे बच्चे को चिपकाए अपनी बैसाखी के सहारे खड़े थे। पत्थर की विशाल मूर्ति की तरह उन्नत प्रशस्त अटल कर्मनाशा के लाल पानी में सूरज डूब रहा था।
जिन उद्धत लहरों की चपेट से बड़े बड़े विशाल पीपर के पेड़ धराशायी हो गए थे, वे एक टूटे नीम के पेड़ से टकरा रही थी। सूखी जड़ें जैसे सख्त चट्टान की तरह अडिग थीं, लहरें टूट टूट कर पछाड़ खाकर गिर रही थी, शिथिल, थकी, पराजित। तो ये थी शिवप्रसाद सिंह की कहानी, अत्यंत ही मार्मिक कहानी कर्मनाशा की हार। कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।